जो फ़लस्तीन के लोग हैं, वो कोई इस्लाम के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो लड़ रहे हैं अपने घर बचाने के लिए, अपने मकान बचाने के लिए, अपनी बहन बेटियों की असमत और इज़्ज़त बचाने के लिए और छोटे छोटे नौनिहालों को बचाने के लिए।
प्रधानमंत्री जब israel के साथ हैं तो आप कैसे फिलिस्तीन का साथ दे सकते हैं?
क्यों? अरे भाई, प्रधानमंत्री को दस्त लग जाएँगे तो पूरा देश दस्त करने लगेगा क्या?
का साथ दे रहे हैं।
हैं? कोई दवा नहीं लेगा क्या? क्या बात करती हो मैडम? हैं, प्रधानमंत्री ने अपनी बीवी छोड़ दी तो पूरा देश बीवी छोड़ देगा क्या? बताओ तुम।
मतलब आप देश के विरुद्ध जाएँगे।
देश के विरुद्ध क्यों?
तो आप जिंदाबाद फिलिस्तीन कहेंगे क्या?
जिंदाबाद मैं कहूँगा, भारत जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। और Philistine के हम साथ हैं, मजलूम हैं, वो गरीब हैं, दुखी हैं। जाएगा?
ये लोग कह रहे हैं कि आज फिलिस्तीन की जय बोल रहे हैं, कल pakistan की जय बोलेंगे।
हैं? हाँ हाँ इनकी अम्मा की भी जय बोल सकते हैं हम। समझे? कोई हिंदू नहीं है। हाँ मुझे बताओ कहाँ हिंदू भारत के अंदर? है, पिचासी परसेंट दलित, पिछड़े, ना हिंदू नहीं है।
वो हिंदू नहीं है। तो हिंदू कौन है?
अरे हिंदू कोई नहीं है, हिंदू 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 फंडू कुछ नहीं है।
अरे क्या बोले जा रहे हैं आप, जेल जाएँगे।
हाँ हिंदू कुछ नहीं है, कौन जेल पहुंचा देगा? वो गुलाम बड़े बुजदिल हैं जो कहते हैं क्रांति बड़ी मुश्किल है, और क्रांति हर मुश्किल को आसान बना देती है। तानाशाह कितना भी मजबूत हो उसे खाक में मिला देती है।
नमस्कार, मैं शिखा, आप सभी का स्वागत है पीआरबी में। मेरे साथ अभी मौजूद हैं नंदा भाई, इनसे बातचीत करेंगे उन तमाम मुद्दों पे। जैसे कि आपको मालूम है कि पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो है इंटरनेशनल जो मामले हो रहे हैं, israel और फिलिस्तीन के बीच में जो जंग जारी है उसमें भाजपा ने israel का समर्थन दे दिया है।
israel दिख रहा है इनको, और मगर अपने देश के अंदर जो मणिपुर है वो इनको बिल्कुल नहीं दिखता। पिछले छः महीने हो गए, छः महीने से मणिपुर का नहीं पता। और जब इनसे पूछा जाता तो कहते हैं मणिपुर शांत है। शांत का मतलब जानती हो मैडम? जब कोई हमारे भारत में मर जाता है तो लोग कहते हैं शांत हो गए फलाने आदमी। तो क्या मणिपुर आज मरापुर हो गया है क्या? मणिपुर के बारे में बताने का प्रयास करें, मणिपुर के बारे में बताएं ना, बहन बेटियों की यहाँ इज्जतें लूटी गई है। israel में और Philistine में जो हो रहा है उससे ज़्यादा भयंकर तो तुमने यहाँ मणिपुर में करके दिखाया है। तो यहाँ की सुरक्षा कौन करेगा? भारत की हमेशा से नीति रही है जियो और जीने दो, जियो और जीने दो की। और Philistine के समर्थन में हमारे पूर्व प्रधानमंत्री माननीय अटल बिहारी वाजपेयी भी रहे, उससे पहले बहुत सारे राष्ट्रपति रहे हैं, हमेशा Philistine के पक्ष में खड़े हुए। और हमेशा हमारे भारत की नीति है जो कमज़ोर है, लाचार है, मजलूम है, गरीब है, असहाय है, उसके साथ खड़ा होना चाहिए। और स्थितियाँ ये है कि पिछले कई वर्षों में Philistine कितना बड़ा क्षेत्र था, उसका एक तिहाई क्षेत्र ये लोग हैं तानाशाही से लूट बैठे हैं इजरायली लोग, और एक कट्टरता लेके चल रहे हैं, मजहब के नाम पे उनको मार रहे हैं, मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, उनकी बहन बेटियों की इज्जतें लूट रहे हैं। आज लड़ाई वहाँ पर जो Philistine के लोग हैं वो कोई इस्लाम के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो लड़ रहे हैं अपने घर बचाने के लिए। जो Philistine के लोग हैं वो कोई इस्लाम के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो लड़ रहे हैं अपने घर बचाने के लिए, अपने मकान बचाने के लिए, अपनी बहन बेटियों की असमत और इज्जत बचाने के लिए, और छोटे छोटे नौनिहालों को बचाने के लिए, अपने मकान बचाने के लिए, अपनी बहन बेटियों की असमत और इज्जत बचाने के लिए, और छोटे छोटे नौनिहालों को बचाने के लिए, दूध पीते बच्चों को बचाने के लिए।
लेकिन
और जिनके अगर आज किसी का बच्चा मरता है तो उसकी माँ के दिल से पूछो कि कौन मरा, वो रोएगी।
लेकिन दोनों तरफ से मारे जा रहे हैं। जैसे हमास जो एक संगठन है उसने भी israel के कई सारे बच्चों को मारे हैं, घर से अलग कर दिया। तो क्या आप इस चीज़ का समर्थन?
मैडम ऐसा नहीं है, आप मुझे नहीं पता, हाँ। भारत में भी हमने बहुत देखे हैं। आपने देखा हरियाणा से वीडियो चली, वहाँ से चली, यहाँ गर्दन काट दी, यहाँ गर्दन काट दी। तो ये प्रोपोगेंडे हैं जो वीडियो वायरल हो रही है, गलत हो रही हैं। ये बदनाम कर रहे हैं फ़लस्तीन के लोगों को। फ़लस्तीन के लोग नहीं चाहते थे, मगर स्थितियाँ जब होती हैं आप उनका सारा एरिया छीन लोगे, अब बचा उनके पास एक मकान, वो भी छीनोगे, उनकी बहन बेटियों की इज्जत लूटोगे।
जी
तो स्थिति क्या होती है मैडम?
नहीं तो इस चीज़ का समर्थन कर रहे हैं आपकी मार काट होना चाहिए।
मेरी बात नहीं सुन रही हो मैडम। समर्थन क्या है? चींटी भी दबती है तो काटती है नहीं काटती है? तो ये तो इंसान है। अब इनके घर घरों तोड़े जाएंगे, बहन बेटियों की इज्जत लूटेंगे। अगर वो अपना डिफेंस में बचाव करते हैं और कोई मर जाता है तो उसको कह दोगे उग्रवादी हैं, आतंकवादी हैं, देशद्रोही है। ये कैसी मानसिकता है? फ़लस्तीनी लोगों के समर्थन में आना चाहिए पूरी दुनिया को। और ये जिस तरीके से भारत के प्रधानमंत्री ने जो एक निर्णय लिया है, है पूरी दुनिया शोक में ही सोच रही है प्रधानमंत्री को हो क्या गया है। भारत के लोग सोच रहे हैं कि प्रधानमंत्री अगर ये कह देते कि भाई समर्थन भी ना करते israel का, ये कहते भाई शांति लाओ, शांति बहाल करो, है तो शांति कहीं ना कहीं, क्योंकि भारत भी एक विश्व शक्ति में कुछ मान्यता रखती है, हम भी चौथे स्थान पर आते हैं भारत की विश्व शक्तियों में, दुनिया की शक्तियों में, तो कहीं ना कहीं भारत का एक वजन था। मगर अब दुनिया में एक मजाक उड़ा के भारत का प्रधानमंत्री यहाँ भी जिहाद जो कट्टरता की बातें लेकर आ रहा है और सोच रहा है दो हज़ार चौबीस का चुनाव जीत जाएंगे हम, ये दिखा के कि हमने मुसलमानों को खिलाफ हम लड़े हैं वहाँ पर फ़लस्तीन में, और फ़लस्तीन में मुसलमान मरवा दिए, हमें वोट दो। भारत में क्या दिया तुमने? मॉब लिंचिंग करी है तुमने, समझे? बहन बेटियों को जिंदा तुमने इज्जतें लूटी हैं, दौड़ा दौड़ा के मारा बहन बेटियों को।
लेकिन लेकिन चार घंटे में ही प्रधानमंत्री मोदी ने ये तुरंत जवाब दे दिया कि हम israel के साथ में हैं। वहीं सिर्फ भारत ही नहीं, यूएई जैसे देश भी israel के साथ में हैं। और आपने देखा होगा अभी एक खबरें कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जब विद्यार्थियों ने, छात्र छात्राओं ने जब इसके बारे में बोला कि फ़िलिस्तीन के साथ हैं, तो वो अभी जेल में हैं और तमाम लोग जो है फ़िलिस्तीन के नारे लगा रहे हैं। तो क्या आपको लगता नहीं है जो फ़िलिस्तीन का साथ दे रहा है वो जेल में जाना चाहिए या जेल में जा रहा है?
देखिए, फिलिस्तीन या israel भारत नहीं है, ये ध्यान रखिए।
तो इस पे हम्म।
भारत के प्रधानमंत्री को ये सोचना चाहिए, भारत में रहने वाले लोगों को और अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है, अपनी बात कहने का हक नहीं है, तो कहीं ना कहीं संविधान की हत्या हो रही है भारत के अंदर, लोकतंत्र की हत्या हो रही है। तो ये तानाशाह शासक है जो किसी को अपनी बात भी नहीं कहने दे रहा। क्या यहाँ के बोलने से क्या फिलिस्तीन पर असर पड़ जाएगा?
नहीं, ये लोग कह रहे हैं कि आज फ़िलिस्तीन की जय बोल रहे हैं, कल pakistan की जय बोलेंगे।
है? हाँ हाँ, इनकी अम्मा की भी जय बोल सकते हैं हम, समझे? भारत को इन्होंने मजाक बना दिया, भारत माताओं को नंगा निर्वस्त्र करके इज्जत लूटते और ईंट पत्थरों की भारत माता बना के मुकुट बना के उसको पूछते, समझे? शर्म नहीं आती तुमको? जिंदा बहन बेटियों की इज्जत लूटते हो। इनके महाकाल की नगरी में उज्जैन में देखा मैडम क्या हुआ तेरह साल की बच्ची के साथ, है एक दलित अबोध बच्ची के साथ वैसी दलितों ने लूट ली उसकी इज्जत। किसकी? शिवराज मामा की भांजी की। और निर्वस्त्र घूमती रही, खून टपकता रहा। ना महाकाल आए, ना महाकाल को चाहने वाले आए। ढोंगी पाखंडियों, ये मामा नहीं, ये कंस है और देश में कलंक है। ऐसे लोगों को जल्दी से जल्दी सरकार को बर्खास्त करो, और नहीं तो इस देश की जनता इसको जवाब देगी। मध्य प्रदेश की सरकार भी बदलने वाली है मैडम, ये देख लेना। और पूरे भारत में आज जन आक्रोश है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। जैसे वो तानाशाही पत्रकारिता के ऊपर करा रही है, सोशल मीडिया के खिलाफ करा रही है, ये नहीं चलने वाला। और मैं फिर कहता हूँ कि वो समझता है, वो समझता है, वो समझता है कि वो खुदा हो गया है। वो समझता है, वो समझता है कि खुदा हो गया है। और मैं कहता हूँ तेरे जैसे खुदाओं की, तेरे जैसे खुदाओं की उस खुदा ने खुदाई ज़मीन में गाड़ दी है। तेरे जैसे खुदाओं की उस खुदा ने खुदाई ज़मीन में गाड़ दी है। अभी वक्त है, संभल जा, संभल जा, संभल जा। अभी वक्त है, संभल जा, संभल जा, वरना तेरे जैसे उड़ने वाले मच्छरों को देश की आवाम ताली पीट पीट के मार देती है।
आपने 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 कहा कि मध्य प्रदेश से जा रही है भाजपा, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि राजस्थान में आ रही है भाजपा।
जी। कौन सी?
सर्वे बता रहा है कि
अरे मैडम, राजस्थान में कौन दे देगा इनको वोट?
मी, मीडिया चैनल्स में दिखाया जा रहा है।
है जिस प्रधानमंत्री की भाषा ठीक ना हो। आपने देखा राजस्थान में एक रैली को कैसे संबोधित किया? ये लुच्छे लफंगे खुद उसमें देखा, उसमें आपने किसमें? जी ट्वेंटी में है।
जी।
ब्राजील की फर्स्ट लेडी के साथ क्या किया? वो हाथ में लागी थी प्यार से।
तो हाथ मिलाने में क्या दिक्कत है?
हाँ, फिर दोबारा पकड़ रहे थे उसको।
अरे तो ये आप पर्सनल आप
है ये बात गलत है, पूरी सोशल मीडिया पे दिखाया है।
टीवी चैनल पे तो नहीं दिख रहा है।
अरे मैडम, सोशल मीडिया पे दिखाया है तो कहाँ से टीवी?
सोशल मीडिया टीवी चैनल पे ये चीजें दिखती हैं।
भाई उनका टीवी है, उनकी आंखें, उनका घर, उनका द्वार।
हाँ। अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं कि इतने जो निष्पक्ष पत्रकार हैं वो सारे बिके हुए हैं, वो मोदी के खिलाफ नहीं बोलेंगे।
कौन से और क्या है तो बिके हुए हैं ये जो टीवी वाले सब बिके हुए हैं भूतनी के।
अरे अंजना ओम कश्यप जैसी पत्रकार है कोई?
अरे मैडम 2014 के बाद पैदा हुई है ये, उससे पहले तो गर्म में थी।
अच्छा,
जैसे 14 मोदी आए तुरंत निकल के आगे कैमरा लेके कि आज ही आज़ाद हुई हूँ, समझे? ये हाल हुआ है इनका, ये हालत है भारत की। ये 2014 के बाद पैदा होने वाले 14 पत्रकार थे।
आपने चित्रा त्रिपाठी का बयान सुना, उन्होंने कहा है कि सर्वश्रेष्ठ सबसे बड़ा चैनल जो है आज तक है और हम उस पर काम करते हैं।
हाँ हाँ,
अखिलेश यादव से बात करते समय उन्होंने बोला था। तो आप समझिए उन लोगों के अंदर है कि हाँ सबसे बड़े चैनल पे हम काम कर रहे हैं, सबसे बड़े पत्रकार हैं, सबसे ज़्यादा निष्पक्ष हैं, बेबाकी से बोल।
इसको इसको मैं अहंकार कह सकता हूँ, कुछ बड़ा नहीं है।
हम्म।
कहीं नहीं है कुछ भी। ये पाखंड है, ये ढोंग है, ये आतंक है और अहंकार है। अहंकार किसी का नहीं बसता।
तो अभी अभी आप दो जो गुट है, जैसे कि एक भाजपा हो गई, एक कांग्रेस हो गई।
हाँ।
कांग्रेस Philistine के साथ है, भाजपा israel के साथ है। तो आप लोग देश जब israel के साथ है तो आप लोग Philistine का साथ कैसे दे रहे हैं?
अरे तो मैडम, कांग्रेस के किस किस नेता ने, किस सांसद ने, किस राहुल गांधी ने बयान दिया है Philistine के समर्थन में? आप मुझे बताओ।
उन्होंने कहा है कि हमारे नेता जो है Philistine के साथ में हैं।
अरे हमारे नेता कौन है? किसने कहा ये जवाब? किसी भूतनी वाले ने नहीं कहा, कांग्रेसी ने?
हाँ।
है सी डब्ल्यू कौन है? सी डब्ल्यू डी का मतलब बताना कौन है?
सी डब्ल्यू सी
क्या है इसका मतलब?
Congress working committee.
है कौन केस वर्किंग कमेटी, कौन सा कार्यकर्ता, कौन सा वर्क करने वाला, झाड़ू मारने वाले ने बोल दिया है?
अरे तो Philistine के साथ में आप नहीं हैं, आप Philistine के साथ नहीं।
मैं Philistine के साथ हूँ, कौन ही साथ हूँ मैं?
अरे तो वही तो मैं भी बोल रही हूँ कि
हैं? अरे मैं साथ हूँ, वो थोड़ी साथ है।
कांग्रेस साथ नहीं।
हाँ साथ होती तो आ जाती रोड पे, प्रधानमंत्री का विरोध करती, फटती है क्या दिमाग की नस है?
हाँ।
क्यों नहीं विरोध करते हो बे? विरोध करो। और मैं फिर कहता हूँ कि वो क्या कहता हूँ मैं, फिर बता देता हूँ मैं, समझे?
अरे वो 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 ठीक है, आप बोल जो भी बोलते हैं, तो आप लोग देश के विरोध जाएंगे।
हाँ।
प्रधानमंत्री जब israel के साथ हैं तो आप कैसे Philistine का साथ दे सकते हैं?
क्यों प्रधानमंत्री को?
देश पूरा israel के साथ है और आप Philistine का साथ दे रहे हैं,
अरे भाई, प्रधानमंत्री को दस्त लग जाएंगे तो पूरा देश दस्त करने लगेगा क्या? हैं? कोई दवा नहीं लेगा क्या? क्या बात करती हो मैडम? है, प्रधानमंत्री ने अपनी बीवी छोड़ दी तो पूरा देश बीवी छोड़ देगा क्या? बताओ तुम।
मतलब आप देश के विरुद्ध जाएंगे।
देश के विरुद्ध क्यों? जो प्रधानमंत्री करेगा वही हरकतें हम करें, ये जरूरी नहीं है। हमारी अभिव्यक्ति की आज़ादी है भाई, हम अपनी बात कह सकते हैं।
तो अभिव्यक्ति की आजादी में आप पे भी एफआईआर होंगे, अभी जेल में है कुछ बच्चे,
कौन? एफ आई आर होगी तो करा दो, करा दो।
डर नहीं लग रहा है आप?
कौन है? आओ चुम्मा देता हूँ, कराओ, आओ एफ आई आर दर्ज कराओ, तुम्हारे बस की यही है, गोली मार दो हमें।
ओवैसी कह रहे हैं जिंदाबाद Philistine,
कौन ओवैसी? कौन है ओवैसी?
हैदराबाद के सांसद।
ओवैसी की ऐसी की तैसी, समझे? जिंदाबाद। नौटंकी करते हो, भाजपा की गोद में बैठ जाते हो, हैं? ये नौटंकियों से चलने वाला नहीं है देश।
तो आप जिंदाबाद Philistine कहेंगे क्या?
हैं? जिंदाबाद मैं कहूँगा, भारत जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। और Philistine के हम साथ हैं, मजलूम हैं, वो गरीब हैं, दुखी हैं, हैं, इनके साथ हैं हम। और फिर मैं कहता हूँ वही वाली बात कि इस देश के अंदर क्या चल रहा है, समझे नहीं? कहते हैं मैंने सुने थे, मैंने सुने थे, मैंने सुने थे बेरहमी के मंजर बहुत, मैंने सुने थे, सुने थे बेरहमी के मंजर बहुत, आज ये मंजर मैंने देख भी लिया।
हाँ।
और जिसको दिया था इस देश की हिफाजत का ठेका, उसी के हाथ में खूनी खंजर देख भी लिया। और एक बात और सुन लो, वो गुलाम बड़े बुजदिल हैं जो कहते हैं क्रांति बड़ी मुश्किल है, और क्रांति हर मुश्किल को आसान बना देती है। तानाशाह कितना भी मजबूत हो उसे खाक में मिला देती है।
जेल जाएंगे, आपको डर नहीं लग रहा है?
क्या जेल? जेल कौन नहीं गए थे? महात्मा गांधी गए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस गए, अशफाकुल्ला खान गए, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल गए, पंडित चंद्रशेखर आज़ाद गए, समझे?
आरएसएस खुद को सबसे बड़ी राष्ट्रवादी पार्टी बोलती है कि हम सबसे बड़े राष्ट्रवाद हैं, राष्ट्रभक्त हैं, और आप उसके लिए सांड ना जाने क्या क्या शब्दों का प्रयोग कर रही हैं और संवैधानिक शब्दों का प्रयोग कर।
हाँ तो सांड तो है अरे मैडम सांड ही है ये, सांड ही है, जब भी कह रहा हूँ।
मोहन भागवत हमेशा से ये बयान देते आए हैं कि हम सेकुलर हैं, सबसे देश जो है सेकुलर है, यहाँ पे हिंदू मुसलमान सब हिंदू हैं, सब हिंदुस्तान में रहते हैं, और आप सब हिंदू हैं बोलते हम्म,
कहाँ हिंदू, कौन है हिंदू? कोई हिंदू नहीं है। हाँ मुझे बताओ कहाँ हिंदू भारत के अंदर है?
हम्म,
पिचासी परसेंट दलित पिछड़े ना, हिंदू नहीं है।
हम्म, तो वो हिंदू नहीं है तो हिंदू कौन है?
अरे हिंदू कोई नहीं है, हिंदू हिंदू लंडू फंडू कुछ नहीं है।
अरे क्या बोले जा रहे हैं आप, जेल जाएंगे।
हाँ हिंदू कुछ नहीं है, कौन जेल पहुंचा देगा? आप मुझे बताओ।
ये जो भी बोल रहे हैं इनका हमारे चैनल से, हमारा चैनल इनके बातों पे कोई भी स्वीकारी नहीं, डर नहीं रही हूँ,
मेरे अरे मैडम मेरी बात सुन लो। आ, नहीं नहीं डर नहीं है ये भैया, इस चैनल मत बंद करना, डर रही है बेचारी। अब मेरी बात सुनो, मैं तारके के जवाब दे रहा।
नहीं मैं डर नहीं रही हूँ, हमारा चैनल, हाँ
अरे मैडम आपको लगता है इस देश की सरकार से पूछ लो हिंदू क्या है, इसके पास जवाब नहीं है।
हिंदू पे राजनीति होती है और आप कहते हैं हिंदू,
अरे तो मैं, अरे तो राजनीति करने आई हो या मेरा इंटरव्यू लेने आई हो? तुम्हें भी चुनाव लड़ना है क्या कहीं मोदी की पार्टी से?
हमें क्यों लड़ना होगा?
हैं?
पत्रकार को आप ऐसे नहीं बोल सकते।
हाँ पत्रकार तुम ही तो चित्रहार बनाती हो सारे यहाँ से।
बहुत बहुत शुक्रिया। अभी आपने दे, आपने देखा होगा तमाम टीवी चैनलों में किस तरीके से israel वर्सेज हमास चल रहा है, Philistine चल रहा है, लेकिन आप लोग इस पूरी खबर, आप नंदा भाई के कितने सपोर्ट में इनके बातों से हम, हाँ
देखिए मैडम एक बात और कह देता हूँ, जितने भी देश चल रहे हैं ना Philistine के खिलाफ, ये भूतनी के तेल फेल बेचने वाले सब रईस के जो बन रहे हैं, इनकी मिट्टी खराब होने वाली है।
हाँ। हम्म, हम्म,
और Philistine के साथ एक समय ऐसा होगा कि विश्व युद्ध जैसी स्थिति हो जाएगी, पृथ्वी को खतरा है। इस विश्व युद्ध से बचाइए, Philistine का साथ दीजिए। अगर वाकई इंसानियत को बचाना जानते हो, इंसानियत की मदद कीजिए, Philistine की मदद कीजिए। जिंदाबाद था भारत, जिंदाबाद है भारत, जिंदाबाद रहेगा, जिंदाबाद भारत।
आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरी खबर पे? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।